घटना ये हो कि हम लोग बालू लूट किए, बालू लूट करके हम लोग अस्थिर हुए तो यहाँ से फोन चल गया जो प्रशासन जा रहा है, साइड हो जाओ चाहे अलगे कर दो। तो हम बोले कि प्रशासन आ रहा है तो रहने दो यह जंग गाड़ी, बाद में हम लोग चलेंगे, कहीं छिप जाएंगे, प्रशासन चल जाएगा। तो।
रंका अनुमंडल मुख्यालय में रात्रि में अवैध बालू ढुलाई के क्रम में एक ट्रैक्टर मजदूर की गई जान। रंका अनुमंडल से आकाशदीप की रिपोर्ट। गढ़वा रंका अनुमंडल मुख्यालय के थाना क्षेत्र के मानपुर पंचायत के 22 वर्षीय शिवलाल भूइया का बालू लदे ट्रैक्टर से दबने से मौत हो गई। इस संबंध में बालू लादने एक लेबर ने बताया कि हम लोग शाम 5 बजे बालू लादने खरसोइया गए हुए थे, जो बालू लोड कर डंपिंग करने आ रहे थे। इसी वक्त लोगों ने बात की कि पुलिस जा रही है, जिसके आनन फानन में डाला खोलने के दरमियान ट्रैक्टर की ट्रॉली शिवलाल भूइया पर चढ़ गई, जिसे इलाज को लेकर आनन फानन में रंका थाना प्रभारी नीतीश कुमार सिंह के घटनास्थल पर पहुंचकर मामला का जांच पड़ताल में करके गढ़वा ले जाया गया। परंतु शिव रंका एसआई सुरेंद्र यादव, रंका एसआई ब्रह्मदेव प्रसाद यादव लाल भूइया नहीं बच पाया। इस संबंध में बताते चले कि एक तरफ बालू पर रोक लगी हुई थी, वहीं बालू माफियाओं के द्वारा प्रतिदिन बालू की ढुलाई हो रही है, जिससे प्रशासन का भय से बालू निकालने के दरमियान ट्रॉली लेबर पर चढ़ जाने से लेबर की मौत हो गई। इस संबंध में गांव के ग्रामीणों ने बताया कि बालू माफियाओं के द्वारा प्रतिदिन रात भर बालू की ढुलाई की जाती है। एक एक ट्रैक्टर वाले रात भर में 2 दिन ट्रिप करते हैं। इधर उन्हें किसी प्रकार से कोई रोक टोक नहीं की जाती है, जिससे मनोबल उनका दिन प्रतिदिन बढ़ते जा रहा है। रातों रात बालू की ढुलाई हो रही है, जिससे प्रशासन के भय से एक लेबर की ट्रॉली चढ़ जाने से मौत हो गई। इस संबंध में ग्रामीणों ने कहा है कि इस संबंध में एक लेबर ने कहा कि यह ट्रैक्टर जिससे मौत हुई है वह मानपुर के निवासी अमरुद्दीन मौलवी कहाँ का है, जो प्रतिदिन बालू की ढुलाई कराते हैं और यहाँ तक कहते हैं कि अपने लेबर से कि जाओ हम समझ लेंगे, जिससे लेबर निडर होकर बालू की ढुलाई करते हैं। इधर प्रशासन के भय के कारण ट्रैक्टर आनन फानन में निकालने में ट्रैक्टर की ट्रॉली से दब जाने से लेबर की मौत हो गई। इस संबंध में ग्रामीणों ने बताया कि शिवलाल भुइयां नियत गरीब व्यक्ति था, वह रोजी मजदूरी करके अपना जीविका चलाता था। फिलहाल 2019 में ही उसकी शादी हुई थी। वह पैसा कमाने के कारण रात में बालू का लोडिंग करने गया था, जिसके कारण उसके ट्रैक्टर की ट्रॉली चढ़ जाने से मौत हो गई। इधर उसकी पत्नी पेट से है और घर की स्थिति भी ठीक नहीं है। इसकी मौत से पूरे मानपुर पंचायत के भुइयां टोली के गांव के लोग बहुत ही शोकाकुल माहौल में हैं। रोहित की रसोई की मसाले अब आपकी रसोई में शुद्धता और स्वाद के साथ सभी प्रकार के मसाले और खड़ा मसालों के संग्रह अच्छे मार्जिन के लिए हमारे उत्पादों का डिस्ट्रीब्यूटर बने।